आज यहां हमारे कॉंग्रेस पार्टी के MPs और देश में, हर स्टेट में, हर कैपिटल में, इस्ट्रिक्स और ब्लॉक्स में, कॉंग्रेस पार्टी जो price rise है और खासत और से जो पेट्रोल और डीजल की price rise है, उस पर agitation कर रही है पिछले दस दिन में नौ बार पेट्रोल और डीजल के प्राइसे बढ़ाए गए और इसकी चोट डायेक्टली सबसे गरीब मिडल क्लास लोगों को पढ़ती है वमारी मांग है कि यह जो प्राइसस बढ़ती जा रही है नवह प्रोटेस जा रही है और जो पेट्रोल वर डीजल के दाम बढ़ते जा रहे हैं इनको सरकार को रा visitor करें और प्रडोल के दाम बढ़ाना बंद करें तो इसलिए हम सभ यहां आए हैं पूरे देश में हमारा प्र In English, we can see that petrol and diesel prices are climbing rapidly. Government is making thousands and thousands of crores from this. Over the last 10 days, nine times they have been raised. Congress Party is protesting across the country in districts, blocks, state capitals, here with our MPs, against this price rise, against the rise of petrol and diesel prices. Government has to stop doing this. This is hurting the poorest people in the country and it's hurting the middle class. Government has to ensure that prices do not rise and they stop raising diesel and petrol prices. Thank you. The government has to ensure that the government has risen. The government has a lot of weight and the government has not increased. In which way they are the results? Look, everyone knows that the price has risen. The price of the gas cylinder has risen. It's 102 rupees for petrol in Delhi today. में यह तो हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ है इस लेवल का इस लेवल की प्राइस और सरकार सरकार का बड़ा बड़ी सिंपल सोच है कि जितना भी पैसा गरीमों से निकाला जा सकता है उसको निकालो और दो तीन चार बड़े उद्योग पतियों के हाथ कर लो तो यही बेसिकल तो हुआ है फाइदा जो सबसे बड़े अरभ पती है दोती उनको हुआ है और नुकसान किसका है नुकसान गरिबों का है मेटिल क्लास का है और जो आम जनता है उनका है अग्जिव पैट्रोल और चुनाव से पहले यह नहीं कर सकते है तो प्रुनाव के समय मैंने कहा था कि कि बाद में मुसीवत आई यह नहीं कर दो झाल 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 कर दो